ए लंका धिराज मुझे आपके पास श्री राम ने परामर्श और मार्ग दर्शन प्राप्त करने के लिए भेजा है राजन मुझे उत्तर दें वो इलाब नहीं है भाईया वो तो मेरी बात ही नहीं सुनका तुमने उन से आदर पुरवक बात तुक ही ना जी हां मैंने वैसा ही किया है जब तुम उनसे बात कर रहे थे खड़े कहां थे उसके बगल में सिर के पास ताकि वो मेरे बात सुन सके यही तो भूल हुई लक्ष्मन तुम्हें उनके पैरों के पास खड़ा होना चाहिए था वैसे ही जैसे एक शिश्य गुरू के पास खड़ा होता है परन्तु भहिया वो मेरा गुरू नहीं है ज्ञान को तुरसकार मत करो ज्ञान सदा पवित्र होता है चलो हम दोनों उनके पास चलते हैं महाराश मैं भला आपको क्या मार्क दर्शन दे सकता हूँ मेरी बुद्धी तस्वयं भ्रमित और अंदकार में डूबी है वो चित और अनुचित के बीच का भेद जानने में असमर्थ है हे रगुकुल स्वामी मैं भला आपको क्या शिक्षा दे सकता हूँ महाराज आप मुझे बड़े हैं अनुभवी भी हैं एक समर्थ शासक रहे हैं आप मुझे उचित अनुचित और शासन करने के संबंध में आपके विचार जानने चाहिए हे राम मेरे जीवन का अंत अब निकट है कुछ भी कह पाना कठिन है फिर भी थोड़ा बहुत जो कहता हूं वो सुने हे रगुराज वोई भी कार्य जो दया प्रेम और परुपकार की भावना से किया जाता है वो निश्चित ही अच्छा होता है किन्तु सतकर्मों को हम सदैव स्थगित करते रहते हैं अगर आप कोई सतकर्म करना चाहते हैं तो उसमें देरी न करें उसे तुरंत कर डालें नहीं तो बाद में उसे पूरा करने में कठिनाई होती है किसी अच्छे काम को टाल दोगे तो वो कभी पूरा नहीं होगा उचित कहा है हाँ दुश्कर्मों के बारे में तो मैं तुम्हें बहुत सी बातें बता सकता हूँ मैंने जीवन में दुश्कर्म ही दुखिये है देखो आज मेरे सभी पुत्र पुत्र मारे जा चुके है क्रोध, घमंड, धिना इनहीं से दुश्कर्मों का जन्म होता है किसी ख्षन के आवेश में आकर हम तुश्कर्म करने के लिए उतावले हो जाते है जब सुर्प नखा, रोती, चिलाती, बिलखती हुई मेरे पास आई तो सबसे पहले मेरे मन में यही विचार उठा के सीता का हरंड करके इस अपमान का बतला लूँगा थोड़ा भी नहीं रोका तनिक भी नहीं सोचा किन्तु बलकि जितनी शीगरता से हो सका यह कारे को पूरा कर डाल जैसा के हे रगुवंशियों के स्वामी जैसा के दुश कर्मों की प्रविती होती है कि वो चिला चिला कर अपने पूरे होने की मांग करते है किन्तु बुद्धिमान रखती वो होता है जो ग्रोध घ्रिणा और घमंड से प्रेरित होकर कर करने में अपने को रोकता है उचित अनुचित के बारे में मेरा यही ग्यान है ए राम इस ग्यान का तुम सद्यूप्योग करना और मेरे अप्रादों को शमा करना